नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
गेहूं उत्पादन में देश ने एक बार फिर बनाया नया रिकॉर्ड। इस वर्ष देश में एक दशमलव शून्य नौ करोड़ टन गेहूं का उत्पादन। मंगलवार को थोक बाजार में रही गिरावट, दाल, गुड़ और चावल के चढ़े भाव।
चीनी उद्योग के संगठन ऑल इंडिया शुगर चीनी उद्योग ट्रेड एसोसिएशन यानी एआईएससीटीए ने कहा कि भारत ने 2020 से 21 के विपणन सत्र में अब तक छप्पन लाख टन चीनी के निर्यात के लिए अनुबंध किए हैं और शेष 4 लाख टन के लिए जल्द सौदा किए जाने की उम्मीद है।
सरकार ने 2020-2021 सत्र अक्टूबर सितंबर के लिए 60 लाख टन अतिरिक्त चीनी के अनिवार्य रूप से निर्यात का लक्ष्य तय किया है। इस निर्यात नीति को जनवरी में मंजूरी दी गई थी। एआईएसटीए ने ताजा आंकड़े जारी करते हुए कहा कि छप्पन लाख टन के निर्यात अनुबंधों में से चौंतीस दशमलव अठहत्तर लाख टन चीनी पहले ही 6 मई तक 12 देशों में भेजी जा चुकी है। इस दौरान इंडोनेशिया को 12.17 लाख टन, अफगानिस्तान को 4.33 लाख टन और यूएई को तीन दशमलव सैंसठ लाख टन चीनी भेजी गई है। Bureau report, BCN news.
विदेशों में खाद्य तेलों में नरमी के बीच दिल्ली थोक जिस बाजार में भी मंगलवार को इनमें गिरावट रही, जबकि दालों, गुड़ और चावल के भाव चढ़ गए।
तिल तिलहन की बात करें तो वैश्विक स्तर पर मलेशिया के बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में पाम ऑयल का जुलाई वायदा अठारह रेटिंग लुढ़क कर चार हजार तीन सौ पचास रेटिंग प्रति टन रह गया। जुलाई का अमेरिकी सोया तेल वायदा भी शून्य दशमलव सत्तावन सेंट फिसल कर तिरसठ दशमलव सत्ताईस सेंट प्रति पौंड बुला गया। मांग कम रहने से पाम ऑयल दो सौ चौरानवे रुपये और मूंगफली तेल दो सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल टूट गया। सरसों तेल, सूरजमुखी तेल, सोया तेल और वनस्पति के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ। वहीं गुड़ चीनी की बात करें तो मीठे के बाजार में चीनी की कीमत स्थिर रही है। आवक कम रहने से गुड़ पचास रुपए प्रति क्विंटल चढ़ गया। दाल दलहन की बात करें तो ग्राहकी आने से चना दाल और मूंग दाल के भाव पचास पचास रुपए प्रति क्विंटल उछल गए। Bureau report, BCN news.
बीमा नियम टूटने पर इंश्योरेंस रेगुलेटर एडा ने एसबीआई जनरल इंश्योरेंस कंपनी पर बड़ा जुर्माना लगाया है। एडा पहले भी दूसरी कंपनियों को नियमों का पालन नहीं करने पर सख्ती कर चुका है।
बीमा नियामक ने कंपनी पर 30 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है।
बताया जाता है कि कंपनी ने थर्ड पार्टी मोटर इंश्योरेंस से जुड़े नियमों के पालन में लापरवाही की थी। एडा का आदेश आने के बाद भी एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के शेयरों पर असर नहीं पड़ा। मंगलवार को कंपनी का शेयर पाँच रुपए ऊपर एक हजार पाँच रुपए पर कारोबार कर रहा था। एडा ने कहा है कि कंपनी पर आरोप था कि उसने कारोबारी साल 2018 से 19 के लिए एमटीपी नियमों का पालन नहीं किया। Bureau report, BCN news.
गेहूं उत्पादन में देश ने एक बार फिर नया रिकॉर्ड बनाया है। गेहूं अनुसंधान संस्थान करनाल के आंकड़ों के अनुसार पिछले वर्ष एक दशमलव शून्य सात करोड़ टन के बाद इस वर्ष देश में एक दशमलव शून्य नौ करोड़ टन गेहूं का उत्पादन हुआ है।
यही नहीं, संभावना जताई जा रही है कि इस बार गेहूं उत्पादन का यह आंकड़ा एक दशमलव दस करोड़ टन से पार जाएगा। भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान के निदेशक डॉक्टर ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह के अनुसार देश में इस बार गेहूं का रकबा तीन दशमलव एक करोड़ हेक्टेयर था, जबकि पिछले साल गेहूं का रकबा तीन दशमलव एक करोड़ हेक्टेयर व उत्पादन एक दशमलव शून्य सात करोड़ टन हुआ था। उन्होंने बताया है कि दुनिया में गेहूं उत्पादन में चीन प्रथम स्थान पर है, जहां करीब एक दशमलव बत्तीस करोड़ टन गेहूं उत्पादन होता है। दूसरे स्थान पर भारत और अमेरिका तीसरे स्थान पर है। 1950 और इक्यावन में भारत में गेहूं का रकबा नौ दशमलव पचहत्तर मिलियन हेक्टेयर व उत्पादन छह दशमलव छियालीस मिलियन टन था। उन्नीस सौ उनसठ और 60 में रकबा तेरह दशमलव अड़तीस मिलियन हेक्टेयर व गेहूं उत्पादन दस दशमलव बत्तीस मिलियन टन था। पिछले कई सालों से गेहूं का रकबा और उत्पादन बढ़ना खेती के लिए अच्छे संकेत है। उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार ने पिछले साल की तुलना में 40% अधिक गेहूं की खरीदी की है। देश के 33 लाख से अधिक किसानों को सैंतालीस हजार छह सौ करोड़ का भुगतान हो चुका है। गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश में सबसे आगे है। यहाँ पिछले वर्ष बत्तीस हजार पाँच सौ छियासी आठ टन गेहूं की पैदावार हुई थी। वहीं मध्य प्रदेश उन्नीस हजार छह सौ सात टन के साथ दूसरे नंबर पर रहा और पंजाब सत्रह हजार पाँच सौ अड़सठ टन के साथ तीसरे नंबर पर था। महाराष्ट्र इस सूची में आठवें नंबर पर है। राष्ट्र में पिछले वर्ष दो हजार छिहत्तर टन गेहूं की पैदावार हुई थी। गेहूं की उपज में हरियाणा, राजस्थान, बिहार, गुजरात क्रमशः चौथे से सातवें नंबर पर है। Bureau report, BCN news.
Petrol diesel के दाम रोज नई ऊंचाई को छू रहे हैं। बंगाल चुनाव के बाद एक बार फिर देश भर में पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ना शुरू हो गया है।
सात दिनों में पेट्रोल दो दशमलव बीस रुपए प्रति लीटर महंगा हुआ है। वहीं मंगलवार को पेट्रोल के दाम अठानवे रुपए लीटर और डीजल के दाम अठासी दशमलव शून्य तीन रुपए थे। ऐसे में पेट्रोल के दाम सौ का आंकड़ा पार करने वाला है, जबकि पावर पेट्रोल की दर प्रति लीटर एक सौ एक दशमलव तिरालीस रुपए है। पाँच मई को पेट्रोल छियानवे दशमलव अस्सी रुपए और डीजल की दर छियासी दशमलव तिरपन रुपए थी। वहीं ग्यारह मई को पेट्रोल अट्ठानवे रुपए और डीजल अठासी दशमलव शून्य तीन रुपए पर पहुंच गया। पेट्रोल और डीजल की दरों में 6 मई, 7 मई, 8 मई, 10 मई और मंगलवार 11 मई को प्रतिदिन 20 से 30 पैसे की बढ़त हुई है। ग्राहक संगठनों का आरोप है कि पेट्रोलियम कंपनियों को करोड़ों रुपयों का फायदा होने के बावजूद वे प्रतिदिन कीमतें बढ़ाकर आम नागरिकों पर बोझ डाल रही है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
गेहूं उत्पादन में देश ने एक बार फिर बनाया नया रिकॉर्ड। इस वर्ष देश में एक दशमलव शून्य नौ करोड़ टन गेहूं का उत्पादन। मंगलवार को थोक बाजार में रही गिरावट। दाल, गुड़ और चावल के चढ़े भाव।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN News. नमस्कार।